Hey guys welcome and welcome back to my YouTube channel. So कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ आप लोगों से good health capsule छोड़ देने के बाद हमारी बॉडी के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम आती है। सो सो गाइस जो मैं एक्सपीरियंस कर रही हूँ वही सब मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ एंड शेयर करती रहूँगी। सो गाइस मुझे पंद्रह दिन से ऊपर हो चुका है good health capsule छोड़े हुए, तो मेरी बॉडी के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। वही सब मैं आप लोगों को वीडियो में बताने वाली हूँ आगे, तो वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक देखना और चैनल को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's get started. आप लोग सबसे पहले तो आप लोग मेरी बॉडी के अंदर फ़र्क देख लीजिए। जब मैं good health capsule ले रही थी अभी दो चार दस पंद्रह दिन पहले की वीडियो देखना आप लोग, एंड अभी में जो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आया है, मेरे जो चिक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा पिचकते जा रहे हैं वापस से एंड बॉडी में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस आ रही है good health capsule को छोड़ देने के बाद। और गाइस उससे बड़ी प्रॉब्लम क्या है good health capsule छोड़ देने के बाद, वो है भूख ना लगना। मुझे स्टार्टिंग में भूख लग रही थी, बट मैंने आप लोगों को बताया कि मेरी भूख ब्रेक कैसे हुई, थोड़ा सा बाहर रहने की वजह से। बट गाइस ऐसा नहीं है कि मैं खाना नहीं खा रही थी, बाहर से आने के बाद मैं तुरंत खाना खा रही थी, लेकिन फिर भी good health capsule से लेने के बाद जो भूख बनी थी वो सारी एकदम टूट चुकी है। बिल्कुल भी मन नहीं होता गाइस, इच्छा भी नहीं हो रही। दूध दूध मैं वैसे बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ, बट मेरे से दूध तक नहीं पिया जा रहा है। सो आप लोग सोच सकते हैं कि कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम आई। और गाइस जो ये वेट हमारा गिर रहा है धीरे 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 धीरे, वो क्यों गिर रहा है good health capsule लेने के बाद? So guys good health capsule से जो भी हमने खाना पीना खाया था, हमारी नज़र में वो खाना बहुत था, क्योंकि हम लोग हम लोग पहले खाना नहीं खाते थे एंड बाद में हम good health capsule लेने के बाद खाना खा रहे थे एंड हम कंटिन्यू ऐसा करते तो भी हमारे साथ यही प्रॉब्लम होती। पता है क्यों? क्योंकि जो good health capsule के अंदर जो भी चीज़ थी उसकी वजह से हमारा वेट बढ़ा था। खाने की वजह से हमारा वेट बढ़ा नहीं था, वो खाने को डाइजेस्ट कर रहा था, लेकिन वो पता नहीं कैसा यूज़ कर रहा था वो हमारी बॉडी के अंदर, वो हमें नहीं पता। लेकिन उससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती थी, क्योंकि जब हम जब हमने उसको छोड़ दिया उसके बाद में हम खाना कंटिन्यूस लिया मैंने छः सात दिन, एंड उसके बाद से मुझे वीकनेस लगने लगी। भाई क्यों लगने लगी? क्योंकि good health capsule से जो भी खाना खाया था वो भी फेक था हमारा, एंड जो हमने वेट गेन किया था वो भी फेक है। बिल्कुल बिल्कुल भी वो हमारी बॉडी पे मेंटेन नहीं करने वाला। जो भी लोग बोलते हैं good health capsule लेने के बाद कि हमारा वेट मेंटेन ऐसे होगा कि खाना खाते रहें खाते रहें, अरे भाई खाना डाइजेस्ट भी तो होना चाहिए। देखो गाइस पता मैं बताती हूँ, जब मैंने good health capsule छोड़े एंड उसके बाद मुझे पाँच सात दिन तक मुझे भूख लगती रही, एंड अभी मुझे एक हफ्ता हो गया कि मुझे, मैं थोड़ा बाहर भी गई थी, इस वजह से ब्रेक हो गई भूख। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, गाइस मुझे सुबह से शाम तक भूख ही नहीं लग रही है और मैं कुछ ज़बरदस्ती खाने की कोशिश कर रही हूँ तो मुझे वॉमिटिंग जैसा लग रहा है एंड घबराहट जैसा लग रहा है अंदर से एंड छाती के अंदर पेन हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा होने लग जाता है बार बार और वीकनेस भी काफ़ी ज़्यादा लग रही है। एंड गाइस आप लोग मेरे फेस से देख सकते हैं कितनी ज़्यादा मेरे फेस के ऊपर वीकनेस आ गई है एंड जैसे मैं पहले थी वैसे ही होती जा रही हूँ, ना खाना खाने वाली आदत। बट ये आदत नहीं है, ये मुझे अभी हो रहा है क्योंकि मैं कोशिश कर रही हूँ लेकिन मेरा खाना है ना वो डाइजेस्ट नहीं हो रहा। good health capsule से जो खाना डाइजेस्ट हो जाता था वो डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। मैं लीव फिफ्टी टू भी ले रही हूँ कंटिन्यू, लेकिन उससे भी कुछ नहीं हो रहा। मतलब मैं खाना, कहते हैं लीव फिफ्टी टू होती है ना, उससे हमारा जो खाना है वो डाइजेस्ट हो जाता है एंड लीवर ठीक रहता है। लेकिन good health capsule छोड़ देने के बाद से जब से मैं खाना खा रही हूँ, अभी मुझे पाँच सात दिन से मुझे क्या हो रहा है कि मैं खाना खाती हूँ वो डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा है एंड मुझे जितनी बार खाना खाती हूँ उतनी बार मुझे वॉशरूम यूज़ करना पड़ रहा है। सो गाइस ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है एंड ये शायद आप लोगों के साथ भी हो रही होगी। और गाइस इसी वजह से हमारा वेट है वो मेंटेन नहीं हो पा रहा है। काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि, काफ़ी लोग बोलते हैं वीडियो में कि ये खाओ, ये मेडिसिन खाओ। मेडिसिन पे कितने दिन डिपेंड रहेंगे जब हमारा खाना ही डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। इसलिए मैं सोच रही हूँ डॉक्टर को एक बार फिर से चेकअप करवाऊँगी एंड उसके बाद मैं कोई अच्छी अच्छी सी डाइट लूँगी, फॉलो करना चाहती हूँ, जो कि डॉक्टर के कहने के अनुसार लूँगी। फालतू में इधर से उधर दवाइयाँ नहीं लेना चाहती मैं। गाइस नेहा कश्यप नाम से एक यूट्यूबर है जो कि वेट गेन के ऊपर ही वीडियो बनाती है। एंड गाइस मैंने उनकी तीन चार दिन पहले वीडियो सर्च की थी एंड उसमें मैंने देखा कि उनकी बॉडी में भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखाया मुझे कि उनका जो पहले वेट था एंड अब की जो वेट, मतलब फेस से ही दिख जाता है कि आप कैसे चेंजेस आए हैं। तो गाइस जो उन्होंने बीच का जो वीडियो डाली है उनमें उनका वेट बढ़ा है। जो स्टार्टिंग की वो उनका वेट ज़्यादा नहीं था, लेकिन बीच की वीडियो में उनका वेट काफ़ी ज़्यादा था। एंड उसके बाद जो अभी वीडियो डाली है, जो लास्ट वीडियो इनकी यूट्यूब पर आप लोग देखना, उसमें काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिख रहा है। काफ़ी अब वो बोलेंगे कि मैं वेट को मेंटेन कर रही हूँ, तो भाई ये सब झूठ लग रहा है, क्योंकि देखो यूट्यूब की दुनिया में आधे से ज़्यादा झूठ भी है और सच भी है, झूठ भी है और सच भी है। तो गाइस क्लियर नहीं कह सकते, बट मैं एक बात क्लियरली कहूँगी कि उन्होंने जो भी बोल रही हैं कि उनका वेट, भाई देखो मैं किसी की बुराई नहीं कर रही हूँ, लेकिन उनके जो फेस से मैंने देखा उसमें वेट में काफ़ी ज़्यादा उनका डिफरेंस आया है। एंड गाइस आप लोग खुद सोचो कि अगर वेट को हम भी मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका जो वेट उन्हें चाहिए तो उनको उतना मिल गया, अब वो थोड़ा सा कम कर रही है, लेकिन उनका पहले जैसा फेस था वैसा ही होता जा रहा है। सो ये बहुत बड़ी बात है उस खुद में कि इससे पता चल रहा है कि जो good health capsule हैं वो कोई नेचुरल वेट नहीं करते हैं गेन। एंड एंड तक जब हम उसे छोड़ देंगे तो कुछ टाइम के बाद, दो महीने चार महीने के बाद वापस हमारा वेट वैसा ही होता जाएगा। इस ये साफ क्लियर हो चुका है मुझे।
मुझे ये बात बहुत अच्छे से समझ आ गई है, वो भी वन मंथ के अंदर। और ये पंद्रह दिन जब मैंने नहीं खाई है good health capsule सो ये भी पूरा क्लियर हो गया कि जब हम good health capsule छोड़ देंगे तो हमारा वेट कैसा होने वाला है। वापस से हम वैसे ही हो जाएँगे, जिससे लोगों को भी पता चल जाएगा कि तुम्हारा वेट बढ़ा, वो भी मेडिसिन के ऊपर। तो भाई ऐसा नहीं करेंगे हम, अच्छी सी कोई मेडिसिन, मैं मेडिसिन पे डिपेंड नहीं रहना चाहती, इसलिए मैं डॉक्टर से चेकअप करवाऊँगी क्योंकि मुझे पहले भी लीवर में इन्फेक्शन था और सूजन थी, इस वजह से मैंने पहले भी मेडिसिन ली थी, बट शायद मुझे फिर से प्रॉब्लम हो गई हो, क्या पता good health capsule ने और ज़्यादा असर कर दिया हो, ऐसी प्रॉब्लम को बढ़ा दिया हो, क्या, क्योंकि इसमें स्टेरॉइड पाया गया था इसलिए। सो, मैं एक बार ज़रूर जाके दिखाऊँगी, अपना पूरा चेकअप करवाऊँगी एंड उसके बाद से अपनी जो मेडिसिन है वो कंटिन्यू लूँगी, ताकि मेरा जो वेट है, जो मेरा प्रॉब्लम्स है बॉडी पेट के अंदर, वो सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाए, ताकि खाना डाइजेस्ट हो अच्छे से। खाना डाइजेस्ट होगा तो हमें भूख भी लगेगी एंड हम खाएंगे, वो हम इतना भी खाएंगे ना तो भी वो हमारे अंदर लगेगा। भाई कोई कहता है दस थाली खाओ, बीस थाली खाओ, भाई ऐसा नहीं है भाई दस बीस थाली क्या, भाई एक थाली भी नहीं खाई जा रही, और अगर एक थाली भी हम खा रहे हो वो भी डाइजेस्ट ना हो अच्छे से तो क्या फ़ायदा है, है ना। सो मुझे, मैंने आप लोगों को बता दिया मुझे बॉडी में क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है। मुझे सबसे ज़्यादा वीकनेस हो रही है एंड जो फेस पे जो थोड़ा बहुत वेट सा दिख रहा था, एकदम प्लम्पी फेस लग रही तो वो भी देख सकते हैं आप लोग, काफ़ी ज़्यादा मुझे फ़र्क दिख रहा है। एंड मुझे मतलब वीकनेस क्या, सारी बॉडी में मुझे फ़र्क दिख रहा है, अपनी बॉडी के अंदर जो फ़र्क आया था वो वाला फ़र्क नहीं कह रही हूँ मैं, मतलब बॉडी एक आलसी टाइप की हो चुकी है, मतलब मन ही नहीं करता कुछ करने का, ना जाने का, मुझे पार्लर तक जाने का मन नहीं कर रहा है, ऐसा हो चुका है। एंड गाइस ये शायद मुझे good health capsule की वजह से ही लग रहा है, क्योंकि मुझे पहले ऐसी आदत नहीं थी, मुझे कहीं भी जाना मैं जाती थी, मुझे इससे कोई प्रॉब्लम। एंड गाइस सबसे बड़ी बात है, मैं बात करती हूँ ना अब तो मुझे सांस लेने में दिक्कत हो रही है, मतलब बात करते करते ना एकदम सांस फूलने लग जाते हैं। मुझे ये सारी प्रॉब्लम good health capsule से ही लग रही है। बट ये ऐसा नहीं कहूँगी मैं सारा ब्लेम good health capsule पर नहीं डालूँगी, ये शायद खाना टाइम से ना खाने की वजह से भी हो सकता है। एंड सो चलो मैं जल्द से जल्द पता करूँगी, डॉक्टर को दिखाऊँगी एंड उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊँगी कि क्या क्या ये good health capsule की वजह से मुझे कोई प्रॉब्लम हुई है बॉडी के अंदर भी। लेकिन जो वेट था वो गिरता जा रहा है, वो साफ क्लियर दिख रहा है मुझे। एंड और गाइस भाई किसी भी यूट्यूब वगैरह आप देखते हो, आप लोग उससे सर्च करके कोई भी चीज़ लेकर आते हो तो उसके बारे में हज़ार बार सर्च करो कि भाई ये सच है या नहीं सच है, क्योंकि देखो मैंने तो सुना तो मैं लेकर आ गई एंड मैंने ली वन मंथ ही लिया एंड उसके बाद मुझे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखा, मैं हैप्पी भी थी। बट अभी मैं, अभी भी मैं हैप्पी हूँ क्योंकि अब इन फ्यूचर मुझे कोई प्रॉब्लम हो जाती बॉडी में, वेट गेन हो जाता है एंड उसके बाद मुझे कोई प्रॉब्लम हो जाती तो भाई ये काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक था। इससे अच्छा है कि मैंने अभी छोड़ दी वन मंथ के अंदर ही, तो चलो वेट वेट गिर भी जाएगा तो भी कोई गम नहीं होगा, लेकिन प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए बॉडी के अंदर, क्योंकि हमारा जो सिस्टम है वो ख़राब हो जाएगा तो हम ज़्यादा दिन तक वैसे भी नहीं चलने वाले हैं ना। आजकल वैसे भी लोगों की ज़िंदगी कितनी ही रही है। सो गाइस मतलब मुझे यही कहना था कि जो भी लोग good health capsule ले रहे हैं वो मत लें, क्योंकि भाई इसे लेने के, छोड़ देने के बाद कोई कहता है कि इसको एक दो करके, एक करके ऐसे मतलब वन मंथ में टू टाइम्स लेना है, ऐसे ऐसे छोड़ना है। सो गाइस मैंने वन मंथ ही कंटिन्यू नहीं लिया, मैंने दो दिन में एक बार ले ली, कभी तीन दिन मैंने छोड़ भी दी थी। इस तरीके से मेडिसिन ली, फिर मेरा वेट क्यों नहीं मेंटेन हुआ? मैंने खाना भी अच्छे से खाया, फिर भी मेंटेन नहीं हुआ एंड धीरे धीरे मेरी भूख खुद ही चली गई है वापस से, जैसी थी वैसी हो गई है। एंड गाइस मुझे डर है कि कहीं इससे माइनस ना चली जाए कि मुझे भूख ही ना लगे, इसलिए मैं जल्द से जल्द जाके चेकअप ज़रूर करवाऊंगी। एंड गाइस आप लोग अगर good health capsule ले रहे हैं, लेने की सोच रहे हैं तो प्लीज़ मत लेना, मत लेना, क्योंकि देखो उसके अंदर क्या पड़ा है इससे मतलब नहीं है, लेकिन अगर इन फ्यूचर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स हो गई तो ज़्यादा बड़ी बात है। क्योंकि हम कोई भी चीज़ आजकल सारा जो भी है सोशल मीडिया का ज़माना है भाई, यूट्यूब वगैरह से देखकर हम कोई भी चीज़ उठा के ले आते हैं एंड ले लेते हैं। तो उसके बारे में क्या है ना, यूट्यूब वाले भी झूठ नहीं बोलते, जो उन पर असर दिखाया वो वो अपना बताते हैं, लेकिन वो वो नहीं बताते जो उन जो रियलिटी में है, वो उस टाइम तक का बताते हैं जो दिख रहा है। अब देखना धीरे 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 करके नेहा कश्यप जो यूट्यूबर हैं वो भी एक टाइम में ऐसा बता देंगे कि उनका वेट भी गिना गिरा है, और आप लोग ये ज़रूर देखना। सो, चलो मैं इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। मैं किसी की बुराई नहीं कर रही हूँ गाइज़, और मैं क्लियर बस ये कह रही हूँ आप लोगों के फ़ायदे के लिए एंड अपने फ़ायदे के लिए भी कि भाई कोई भी चीज़ ले रहे हो तो सोच समझ के लेना खाना। एंड गाइज़ मेरे जो आवाज़ है ना वो बैठी हुई है गला, तो इस वजह से ना जल्दी जल्दी बोला भी नहीं जा रहा है, सो आप लोग माइंड मत करना। सो, और गाइस जो मैं एक्सपीरियंस कर रही हूँ, जो मैं मेरे जो दिख रहा है एंड आप लोग फेस पर भी देख सकते हैं, मैंने आप लोगों को बताया कि बीच की वीडियो देखना एंड अब की वीडियो देखना, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस दिखेगा आप लोगों को। सो, बस यही दिखाना था मुझे। सो, तो चलो मैं वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। और वीडियो अगर आप लोगों को ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना और चैनल पे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन बटन को हिट करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। तो, तो चलो मिलते हैं हम सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सब स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। बाय।